My heart rages around like an ocean in my head because
यहाँ पे इसका कीमत देख सकते हो ओनली 999 यानी गाइस एक हज़ार का सेविंग्स हो रहा है।
so many things that I left unsaid.
गाइस ये देख सकते हो मेरा हाथ में एक और नया बॉक्स और इसका अंदर है एक और नया माउस कीबोर्ड का पूरा कॉम्बो। जी हाँ गाइस, ये जो प्रोडक्ट है ना, इसका अंदर जो माउस कीबोर्ड है ये अगर किसी के पास हो जाए तो अपना फ़ोन में माउस कीबोर्ड को बहुत ही ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं, वायर्ड तरीके से, वायरलेस तरीके से भी कर सकते हैं। तो गाइस ये जो प्रोडक्ट है ना, मैंने पहले भी बाय किया था और ये सेकेंड टाइम भी बाय कर लिया। इसका रीज़न है कि गाइस जो पहला प्रोडक्ट है ना, मेरा घर से कोई लेके चला गया, मुझे नहीं पता। तो गाइस मैंने इसे ना दोबारा भी ऑर्डर कर दिया था कि गाइस इससे अच्छा चीज़ तो हो ही नहीं सकता एक फ़ोन में माउस कीबोर्ड से खेलने के लिए। यहाँ पे आप वायर तरीका से, वायरलेस तरीका से और खेलते टाइम अपना फ़ोन चार्ज होता है, और क्या चाहिए बताओ एक फ़ोन में। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले इसका अनबॉक्स कर लेते हैं। एक और चीज़ आपको बताना चाहते हैं गाइस, इसका जो ओरिजिनल प्राइस है ना, उससे आधा प्राइस में आप इसे बाय कर सकते हो। तो आगे चल के मैं बताएंगे, वीडियो में बने रहना, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हो इसका अनबॉक्सिंग काफ़ी सही से पैकिंग किया है ये लोग, यहाँ पे देख लो यार। तो ये चीज़ तो मैंने अमेज़न से बाय नहीं किया क्योंकि यार वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्राइस था। तो गाइस मैं बताएंगे हर एक चीज़। तो गाइस ये जो चीज़ है ना, इसका नाम है mix pro four in one mobile combo. जी हाँ गाइस, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, तो गाइस उस समय मैंने उस चीज़ को अमेज़न से बाय किया था, मैंने वीडियो में दिखाया था, लेकिन आप देख सकते हो अमेज़न से बाय नहीं किया है। तो चलो गाइस इसका जो unboxing एक्सपीरियंस है ना, वो एक बार देख लेते हैं कि वो कैसे रहता है। अभी तक तो सब कुछ सही है, यहाँ पे बॉक्स पैकिंग वगैरह देख सकते हो, कहीं पे कुछ कमी नहीं है। यहाँ पे बॉक्स भाई क्या ही लुक, यहाँ पे देख लो mix pro, इसका एक और वर्जन आता है mix pro लाइट, उसमें खाली mix pro रहते हैं। यहाँ पे four in one mobile combo pack लिखा है, सब कुछ सही है। और भाई ये थोड़ा सा टेढ़ा हो चुका है, तो डिलीवरी में होता है भाई, वो तो कुछ मेजर बात नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो mix pro का बारे में बताया है, फाइव वोल्ट मतलब पावर देना पड़ता है, कीबोर्ड का बारे में बताया है, यहाँ पे माउस का बारे में बताया है। लेकिन गाइस ये सब देखने का जरूरी है नहीं, क्योंकि तुम्हारा विश्वास भाई है तो मैनुअली प्रैक्टिकली आपको दिखाएंगे। यहाँ पे चारों साइड में देख लो four in one mobile combo pack करके लिखा है। तो यहाँ पे भाई कोई भी सील वगैरह ये लोग यूज़ नहीं किया है, ये ख़राब लगते हैं, सील यूज़ करना चाहिए। तो चलो यार बिना सील से हम खोलते हैं और देखते हैं। और यहाँ पे देख लो भाई सारा सामान अंदर पैक्ड है। सबसे पहले मिल जाता है एक डॉक्यूमेंटेशन जिसमें बताया है किस तरह से इंस्टॉल करना है, कौन सा ऐप इंस्टॉल करना है। तो तुम्हारा विश्वास भाई है तो ये सब देखने का क्या जरूरी है, सब कुछ पता है मेरे को। तो गाइस ये सब मैंने साइड में रखते हैं। यहाँ पे देख सकते हो एक और स्टैंड मिला है जो कि काफ़ी अच्छा बात है। अमेजन में नब्बे रुपये ले लेते हैं तो ये लोग फ्री में देते हैं, काफ़ी सही है। यहाँ पे प्लास्टिक का मटेरियल है लेकिन काफ़ी हैवी फील हो रहा है यहाँ पे।
और ये रहा भाई मेन चीज़ जो mix pro. जी हाँ गाइस, अगर mix pro है, माउस कीबोर्ड ना भी है ना, तो वो तो हम खरीद लेंगे मार्केट से, खेल लेंगे। यहाँ पे देख सकते हो भाई लुक वाइज काफ़ी सही है। यहाँ पे एक एलईडी इंडिकेटर दिया है और यहाँ पे एक बटन दिया है। इसका साउंड भी सुन लो यार, काफ़ी सही है, बहुत ही छोटा है, देखने में काफ़ी सही है। यहाँ पे ये जो पोर्ट है ना, इससे आप अपना फ़ोन को वायर तरीका से कनेक्ट कर सकते हो, यानी खेलते टाइम अपना फ़ोन चार्ज होगा तो यार समझ रहे हो। और bluetooth से भी कनेक्ट कर सकते हो। इस साइड में तो कुछ है नहीं। यहाँ पे दो पोर्ट दिया है, इसमें एक में माउस एक में कीबोर्ड लगा सकते हो। यहाँ पे एक और पोर्ट दिया है, इसमें अपना फ़ोन का जो चार्जर है ना उसे कनेक्ट करना पड़ता है। तो ये टाइप सी पोर्ट है, जो पुराना वाला flydigi वगैरह उसमें ना टाइप सी नहीं है, पुराना जो यूएसबी है ना वो सब लगा हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का व्हाट्सअप नंबर दिया है, कुछ दिक्कत होगा इंस्टॉल में तो आप लोग कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। तो गाइस मैंने इसे कैसे बाय किया, सबसे पहले अमेज़न में देख लो। अमेज़न तो ट्रस्टेड वेबसाइट है, बहुत लोग इससे सामान खरीदते हैं ना। तो सबसे पहले यहाँ पे अमेज़न में गया, ये प्रोडक्ट मैंने पहले से कार्ड में रखा था। यहाँ पे इसका कीमत देख सकते हो जो कि चार हज़ार का आसपास इसका कीमत है। और देखो भाई यहाँ पे सेलर देख लो, गेम स्टेशन हाउस करके सेलर। अमेजन भाई खुद नहीं बेचता है, कोई सेलर उसमें बेचता है, उसी से प्रोडक्ट हम लोग को पास आते हैं ना, ऐसे ऐसे होता है। तो मैं आपको दिखाएंगे गाइस, वो जो सेलर है ना उसी का नाम सर्च करेंगे गूगल में। यहाँ पे मैंने गूगल क्रोम में आ गया, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे गेम स्टेशन हाउस करके, ठीक ना। और यहाँ पे देख सकते हो गेम स्टेशन हाउस ऑटोमेटिक आ चुका है सर्च लिस्ट में। ये रहा गेम स्टेशन हाउस। इसका जो रेटिंग है ना गूगल में बहुत ही अच्छा रेटिंग है। देख सकते हो इस कंपनी और भी बहुत सारा प्रोडक्ट बेचते हैं गेमिंग का ऊपर। यहाँ पे पी एस फोर है। तो गाइस ये सब तो हम लोग को नहीं चाहिए, हम लोग को चाहिए four in one mobile combo pack यानी mix pro, ठीक ना। तो यहाँ पे मैंने स्क्रॉल करते गए, स्क्रॉल करते गए। अगर आप लोगों को और भी कुछ खरीदना है तो वो भी यहाँ से खरीद सकते हो। ये रहा भाई mix pro, ठीक ना, जो four in one mobile combo pack. यहाँ पे इसका कीमत देख सकते हो ओनली टू नाइन नाइन नाइन, यानी गाइस एक हज़ार का सेविंग्स हो रहा है, जो कि एक ही सेलर जो अमेजोन में बेच रहा है और अपना वेबसाइट में बेच रहा है, तो क्या दिक्कत है। और यहाँ पे ना कभी कभी सेल चलते रहता है तो उस समय और भी कम में हो जाएगा। और सबसे अच्छा बात ये लगा मेरे को, यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी यानी सी ओ डी होता है। जब प्रोडक्ट आपका पास देगा हाथ में और आप पैसा दे रहे हो तो इससे और क्या सेफ है। तो यहाँ से परचेस कर सकते हो, बिल्कुल सेफ है। और गाइस यहाँ पे देख लो प्रोडक्ट को एक और बार, जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है, बहुत ही छोटा है, ठीक ना। यहाँ पे देखो बार कोड वगैरह दिया है, स्कैन करके देख सकते हो ओरिजिनल डुप्लीकेट ये सब। यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन जो कि फाइव वोल्ट का चार्जर लगाना है, ये सब के बारे में बताया है। तो ये सब मैंने अभी साइड में रख लेते हैं और बाकी जो सामान मिला है ना वो भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो जो माउस मैंने पहले भी दिखाया है, ये जो माउस का क्वालिटी है ना काफ़ी सही है। यहाँ पे वायर का क्वालिटी एक बार देख सकते हो भाई, जो प्रीमियम माउस में यूज़ किया जाता है ना वही यूज़ किया है यहाँ पे।
यहाँ पे डिज़ाइन देख सकते हो, यहाँ पे साइड में बटन दिया है, इसके क्लिकिंग साउंड सुन सकते हो जो कि बहुत ही प्यारा लगते हैं। बीच में डीपीआई एडजस्टेबल बटन और यहाँ पे व्हील का अंदर भी एक बटन है, इस साइड में लेकिन बटन नहीं है। और यहाँ पे इसका डिज़ाइन देख सकते हो, इसमें आर जी बी ग्लो करते हैं ना उस समय और भी अच्छा लगते हैं। मैं आपको दिखाएंगे आगे चल के सारा कुछ, अभी इसको साइड में रख लेते हैं। यहाँ पे देख लो भाई एक और केबल मिला है, मतलब सारा कुछ पैक करके दिया है, आपको बाहर से कुछ नहीं चाहिए। यहाँ पे इसे आप चार्जर का साथ कनेक्ट कर सकते हो, अगर चार्जर है तो आप जो फ़ोन का साथ कनेक्ट करके वायर्ड तरीके से कनेक्ट करके खेल सकते हो। यहाँ पे कीबोर्ड देख लो भाई, ऐसा कीबोर्ड बहुत ही कम कंपनी बनाते हैं। इस कीबोर्ड का जो खास चीज़ है ना वो है यहाँ पे देख सकते हो सारा कुछ फोटो वगैरह लगा हुआ है। जो लोग बिगनर है ना उसका तो बहुत ही काम आएगा। यहाँ पे जंप करने का जो स्पेस है ना इसके ऊपर जंप लगा हुआ है। यहाँ पे देख लो जेट के ऊपर सोने का, यहाँ पे शिफ्ट के ऊपर भागने का, यहाँ पे डेजर्ट ईगल देख सकते हो, ए डब्ल्यू एम भाई और क्या चाहिए। यहाँ पे देख लो कार का जो व्हील है ना वो सब कुछ दिया है, फ़ोटो का साथ दिया है, तो और क्या चाहिए बोलो। यहाँ पे इसका साउंड वगैरह सुन सकते हो। ये तो मैकेनिकल है नहीं, लेकिन एक मैकेनिकल का फील जो है ना वो ज़रूर देते हैं। इसकी उल्टा साइड में देख सकते हो ग्रिप वगैरह काफ़ी सही से मेंटेन किया है, हर एक जगह पे ग्रिप लगाया है और ये बहुत ज़रूरी भी है, नहीं तो यार टेबल में भागते रहते हैं कीबोर्ड, तो बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और ये लोग अच्छे से मेंटेन करके दिया भी है। तो यहाँ पे मैंने इसका unboxing पूरा कर लिया। अब इसे अपना फ़ोन का साथ जोड़ेंगे और देखेंगे ये सच में वर्क करता है कि नहीं, यानी कोई फेक प्रोडक्ट मेरे को दे दिया। तो गाइस सबसे पहले जो चीज़ करना है ना, अपना फ़ोन में एक ऐप इंस्टॉल करना होता है जिसका नाम है गीक गेमर। तो ये ऐप प्ले स्टोर में मिल जाते हैं, कोई भी वायरस वगैरह नहीं आएगा और ये बिल्कुल फ्री भी है। तो गीक गेमर यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, ये रहा गीक गेमर देख सकते हो। तो चलो इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो जब तक ये इंस्टॉल हो जाए, अभी तक वीडियो में बने हैं तो वीडियो में लाइक कर देना और चैनल पर नया है तो गाइस सब्सक्राइब कर लेना यार, सब्सक्राइब बढ़ नहीं रहा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और यहाँ पे देख सकते हो इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है, मेरा वाईफाई का रिचार्ज जो है ना वो ख़त्म हो चुका है। और गाइस ये जो तरीका है ना माउस कीबोर्ड का जोड़ने का, ये बहुत ही ईजी होता है। यहाँ पे ना कोई डेवलपर ऑप्शन वगैरह ऑन करो, ना कोई एप्लीकेशन, ना कोई O T G connector, U S B hub, ये सब कुछ नहीं चाहिए भाई, हर एक फ़ोन में ये वर्क कर जाते हैं। तो यहाँ पे देख लो भाई मैंने गीक गेमर ऐप्स को इंस्टॉल कर लिए। अब जो करेंगे ना, मेरा mix pro में पावर देंगे। तो पहले से मैंने अपना चार्जर वगैरह सब कुछ रेडी रखा और ये देख सकते हो टाइप सी चार्जर होने से कम चल जाएगा। तो यहाँ पे भाई ये लोग बोलता है कि पाँच वाट का चार्जर को यूज़ करो, लेकिन मेरा 66 वाट का चार्जर मैंने यूज़ किया, कोई भी दिक्कत कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। यहाँ पे देख सकते हो लाइट ब्लिंक कर रहा है, ये ब्लू लाइट, पहला वाला जो था ना उसमें रेड लाइट ब्लिंक कर रहा था, तो कोई बात नहीं, ब्लू लाइट भी अच्छा लग रहा है। फ़ोन में कनेक्शन करके एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते रिडायरेक्ट करके ले आया bluetooth पे। तो चलो यहाँ से मैं bluetooth को ऑन कर लेते हैं और यहाँ पे न्यू डिवाइस पेयर इस पर क्लिक करेंगे।
देख सकते हो भाई ब्लूटूथ 5.0 कितना फास्ट है, कितना जल्दी आ गया। तो चलो भाई इसे मैं पेयर कर लेते हैं अपना फ़ोन में। और यहाँ पे कनेक्टेड भी हो चुका है भाई, कितना फास्ट है देख सकते हो। जो मेरा पहला वाला था ना वो मतलब कनेक्टेड नहीं हो रहा था, यहाँ पे ये कनेक्टेड हो चुका है भाई बहुत ही जल्दी। यहाँ पे ऐड गेम करेंगे, ठीक ना। देख सकते हो जो आपका गेम है उसे ऐड कर लेना। मेरा तो free fire है, मैं free fire ऐड कर लिया। यहाँ से एंटर करेंगे, यहाँ पे कुछ परमिशन देना पड़ता है फर्स्ट टाइम, ठीक ना। तो यहाँ पे देख सकते हो ये रहा गिग गेमर, इस पे जाएंगे, ये जो परमिशन है इसे अलाउ करेंगे। यहाँ से फिर से बैक करेंगे और यहाँ पे अलाउ करेंगे, फिर से यहाँ पे एंटर करना होगा। एक और बार मेरे को परमिशन देना होगा। यहाँ पे जो डिस्प्ले ओवर अदर्स ऐप है ना, इसका परमिशन देना होता है। ये देख सकते हो डिस्प्ले ओवर अदर्स ऐप, इसका परमिशन देना होगा। यानी जो मेरा free fire रन हो रहा है ना उसके ऊपर कोई ऐप्स काम करेगा, उसी का परमिशन दिया मैंने। और यहाँ पे भाई देख सकते हो गरेना free fire आ चुका है। यहाँ से मैंने free fire को ओपन कर लिया। और यहाँ पे अभी तक मैंने माउस को ना कीबोर्ड को कोई भी चीज़ कनेक्ट नहीं किया है, तो गलती से मैंने पहले free fire को ओपन कर लिया। और यहाँ पे देख सकते हो इसका लोगो तो आया है, लेकिन यार आधा अधूरा कुछ लोगो आया है। यहाँ से मैंने बैक कर लेते हैं। एक चीज़ मैं आप आप लोगों को दिखाना चाहते हैं, जो बहुत सारा लोग बोलते हैं कि Android 13 में ये सब प्रॉब्लम आ रहा है, तो मैं अपना सेटिंग्स में जाके आपको दिखाना चाहते हैं गाइस। मेरा ये जो फ़ोन है ना, ये Android 13 पे रन कर रहा है, देख सकते हो। जो लेटेस्ट वर्जन है अभी का टाइम पे Android 13 पे रन कर रहा है। यानी इस फ़ोन में चल जाए ना तो गाइस, जिसका एंड्रॉयड वर्जन कम है, यानी Android 9, 10, 11, उसमें ना बहुत ही ईजिली कनेक्ट हो जाएगा। Android 13 ये सब लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो भाई हम लोगों का फ़ोन में चल जाए तो Android 10, 9 उस सब में बहुत ही इजीली चल जाएगा, ठीक ना। इतना जान के रखो, क्योंकि उसमें सिक्योरिटी कम है। ये कुछ सिक्योरिटी का रीज़न है, इसीलिए ये सब होता है। और यहाँ पे मैंने free fire को दोबारा ओपन कर लिया। अब इसका जो लोगो वगैरह है ना सब कुछ आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हो इसका लोगो वगैरह। यहाँ से मैंने सारा कुछ कस्टमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरा keyboard mouse को मैंने जोड़ा ही नहीं है अभी तक। सबसे पहले तो keyboard mouse को जोड़ना चाहिए। तो चलो यार keyboard mouse को जोड़ लेते हैं। यहाँ पे बहुत लोग बोलते हैं कि पहले माउस को जोड़ लो फिर कीबोर्ड को जोड़ लेना, नहीं तो माउस कीबोर्ड दोनों एक साथ वर्क नहीं करेगा। यहाँ पे ये सब कुछ नहीं है, देख लो मैंने तो कुछ भी जोड़ लिया और दोनों बिल्कुल वर्क करेंगे, ठीक ना। यहाँ पे देख लो, सबसे पहले मैं माउस को जोड़ लिया, उसके बाद मैंने एक कीबोर्ड को जोड़ लेंगे। और यहाँ पे देख सकते हो भाई इसका आरजीबी का लुक, कीबोर्ड का जो आरजीबी का लुक है, यहाँ पे आरजीबी तो चेंज नहीं हो रहा है, पता नहीं यार ये चेंज क्यों नहीं हो रहा है। यहाँ पे इसका ऑप्शन कुछ है कि नहीं मेरे को नहीं पता, मैंने उतना पढ़ा भी नहीं इसका बारे में। यहाँ पे नॉर्मली फंक्शन प्लस एफ वन ये सब दबाने से चेंज होता है, लेकिन यार यहाँ पे ये सब हो नहीं रहा है, तो बाद में हम ट्राई करेंगे, अगर होगा तो अच्छा बात है, ना होगा तो और भी अच्छा है। लेकिन भाई यहाँ पे माउस का जो सिग्नेचर लुक है ना, एक बार देख सकते हो, इसका आरजीबी भी चेंज हो रहा है यहाँ पे।
तो माउस तो भाई बहुत ही बढ़िया ये लोग किया है। और यहाँ पे मेरा सारा सेटअप जो है ना वो कंप्लीट हो गया, यहाँ पे देख सकते हो। माउस वगैरह बिल्कुल वर्क कर रहे हैं तो मैंने थोड़ा सा सही कर लेते हैं और मेरा जो माउस पैड है ना वो भी लाते हैं, नहीं तो हम नहीं खेल पाएंगे। ये रहा, देख सकते हो मेरा माउस पैड। बहुत लोग बोलते हैं कि एक माउस वर्क कर रहा है तो कीबोर्ड नहीं वर्क कर रहा है। यहाँ पे मेरा माउस कीबोर्ड दोनों एक ही साथ बिल्कुल वर्क कर रहे हैं और यहाँ पे मेरा सेटअप जो है कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस इससे गेम खेलने के लिए सबसे पहले मेरे को ना थोड़ा सा keymapping करना है। तो keymapping करने के लिए सबसे पहले जो मेरा गेम का जो keymapping है ना उसे ओपन करना है और उसका ऊपर जो mix pro का की है ना उसे बैठाना है। सबसे पहले mix pro का लोगो पे क्लिक करके सेटिंग्स में जाना होगा और यहाँ पे देख लो उंगली से बस प्रेस करके रखेंगे और यहाँ पे नया टैब खुल के आएगा, कीबोर्ड से कोई भी की दबा देंगे वो सेट हो जाएगा। इसका जो keymapping है ना यार बहुत ही ईजी है। पहले तो मैंने इतना ईजी keymapping किया ही नहीं। यहाँ पे देख सकते हो बस उंगली से आप प्रेस करके रखो, एक टैब खुल के आया, कीबोर्ड से दबा दो, जो आपका मनपसंद की है उसे आप रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग चाहो कि विश्वास भाई एक keymapping के ऊपर वीडियो बनाओ, आपका जो gamplay है वो बहुत ही अच्छा है, तो मैं keymapping के ऊपर वीडियो बनाएंगे, सारा सेंसिटिविटी सब कुछ बताएंगे, लेकिन आप लोगों को कमेंट करना होगा और कमेंट में मेरे को बोलना होगा, आपका कमेंट के ऊपर ही मैं वीडियो बनाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो keymapping है वो लगभग लगभग हो चुका है। यहाँ पे मेडिकेट के लिए मैंने चार यूज़ करते हैं, यहाँ पे एक्टिव स्किल के लिए मैंने अल्ट को रख लेते हैं हमेशा के लिए, रिवाइव के लिए यहाँ पे वी को रख लिया और यहाँ पे मैंने एफ को रख लिया। और ये जो एफ है ना ये बहुत ही काम आते हैं, जैसे कि वेंडिंग मशीन वगैरह ओपन करने के लिए, मशरूम वगैरह खाने के लिए। और ये एफ जो है ना मेरा उंगली के पास ही रहते हैं। तो गाइस मैंने यहाँ से एक रैंक गेम स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं ये रैंक वर्क करते हैं कि नहीं। तो यहाँ से देख लो जो कि मैंने एक रैंक गेम स्टार्ट कर लिया। यहाँ पे एक प्रॉब्लम मेरे को फेस करने के लिए मिल रहा है, बार बार मैंने ये प्रॉब्लम फेस किया। तो गाइस अभी भी मेरा स्क्रीन पे देख सकते हो लोगो वगैरह सब कुछ है, keymapping वगैरह सब कुछ है मेरा स्क्रीन पे, ठीक ना। तो कुछ टाइम बाद ये ऑटोमेटिक चला जाते हैं, आपको मैं दिखाएंगे, देखते रहो। और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो माउस कीबोर्ड दोनों बिल्कुल एक ही साथ वर्क कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा तरीके से मैं खेल रहा है यहाँ पे बिना कोई लैग, मतलब दो जी बी फ़ोन भी है ना, मतलब आपका लो एंड डिवाइस है ना, तो उसमें भी बहुत ही अच्छे से गेम चल जाते हैं। यहाँ पे देख लो भाई ये ऑटोमेटिक भाग गया, सारा keymapping वगैरह जो स्क्रीन पे था ना वो भाग गया, लेकिन यहाँ पे वर्क कर रहा है, बिल्कुल वर्क कर रहा है। यहाँ पे देख देख सकते हो मेरा सामने एक एनिमी, मैंने इसको मार देंगे गाइस, ये देख सकते हो। मतलब आ, कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे पहले से सारा कुछ सेटिंग ठीक ठाक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। माउस का कर्सर चाहिए ना, माउस का कर्सर आ जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन keymapping एडिट नहीं कर सकते हो इन गेम। तो इसके लिए गीक गेमर ऐप्स को फिर से ओपन करना होगा और चार पाँच मिनट ऐसा कुछ रहते हैं keymapping, फिर भाग जाते हैं। पता नहीं इसका सेटिंग्स में मुझे पता नहीं है अभी तक। मतलब ये bluetooth से कनेक्ट किया ना, अगर हम वायर से कनेक्ट करेंगे, मैं तो सबको रिकमेंड करेंगे कि वायर से कनेक्ट करके खेलो, वहाँ पे कोई डिले नहीं होगा। वायर कनेक्ट करके खेलने से एक और फ़ायदा है, जैसे खेलते टाइम आपका फ़ोन ऑटोमेटिक चार्ज होते रहेगा। और ये जो इशू है ना, मुझे लगता है ये भी फिक्स हो जाएगा। और ये कोई मेजर इशू तो है नहीं, इसमें आपका गेम बिल्कुल चल रहा है, आपका माउस कीबोर्ड दोनों वर्क कर रहे हैं। और keymapping बार बार कोई नहीं चेंज करता है, keymapping एक बार चेंज करते हैं, कभी कभी ज़रूरी होता है तो चेंज कर लेते हैं, तो वो तो आप बाद में कर सकते हैं। माउस का कर्सर चाहिए तो वो आ जाते हैं, तो और क्या चाहिए। और इसी का साथ ही गाइस हम लोग जो है ना वीडियो का एकदम एंड पार्ट पे आ गया। तो आज मैंने mix pro का unboxing किया, एक बेस्ट बाय लिंक का बारे में बताया, यहाँ पे माउस कीबोर्ड को सेटअप किया, देख सकते हो माउस कीबोर्ड दोनों एक ही साथ बिल्कुल वर्क कर रहे हैं। यहाँ पे जो gamplay है ना भाई, क्या ही ओपी लेवल का gamplay हो रहा है, आप लोग देख पा रहे हो। तो अगर आप लोग इसे बाय करना चाहते हो तो इसका बेस्ट बाय लिंक जो है ना वो मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक पे क्लिक करके आप लोग इसे बाय कर सकते हो, उसी वेबसाइट में पहुंच जाओगे। तो गाइस आज का वीडियो को मैं यहाँ पे एंड करेंगे, तो थोड़ा बहुत gamplay के साथ एंजॉय कर लो वीडियो। तो चलो यार बाय।
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.